दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है मिलाप गुप्ता और आप मुझे देख रहे हैं आपके अपने YouTube channel English with Milap पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको सिखाएंगे वाक्य बनाना। वाक्य बनाना सीखेंगे आज हम। कितनी इंटरेस्टिंग बात है। देखिए सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि सबसे पहले आपको हिंदी आनी चाहिए, उसके बाद आपको ये पता होना चाहिए कि हिंदी के वाक्य को किस तरह से लिखा जाता है। फिर आपको हिंदी वाली English आनी चाहिए ताकि आपको हिंदी से English कैसे बनाते हैं वो आपको पता होना चाहिए। लेकिन English वाली English जो होती है वो बिल्कुल डिफरेंट होती है हिंदी वाली English से। मैं अपनी प्रीवियस पांच वीडियोस में आपको बता चुका हूं। आज ये है Part -2। Part -2 यानी कि ऐसे सेंटेंसेस जिन सेंटेंसेस के अंदर क्रिया नहीं होती। मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में, जिसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, उसमें बताया था कि मैं आपको वाक्य बनाना सिखाऊंगा। यानी कि अब हम डायरेक्ट English सीख रहे हैं, यानी कि English लैंग्वेज को किस तरह से लिखा जाता है, कैसे इस हिंदी को English में कन्वर्ट किया जाए। सबसे पहले मैं आपको यह बता देता हूं कि जैसे मान लीजिए ये चित्र आप देख रहे हैं, इस चित्र को ध्यान से अगर आप देखेंगे तो इस चित्र में आपको एक आदमी दिखाई देगा जो एक कुर्सी पे बैठा हुआ है। बड़े ध्यान से देखना, बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से आपको आज सिखाने वाला हूं मैं, ठीक है। कुर्सियों की पेटी बांध लीजिए क्योंकि अब सैलाब आने वाला है, यही बात है बिल्कुल। बस आज आप English बनाना सीखोगे। हिंदी लिखी हुई है सामने, अब उसको आपको English बनानी है तो कैसे बना सकते हो आप, वो भी बिल्कुल करेक्ट हंड्रेड परसेंट शुद्ध English, ठीक है। देखिए यहां पर ये व्यक्ति जो है ये कुर्सी पे बैठा हुआ है। अगर मैं आपसे ये कहूं कि ऊपर वाले वाक्य को पढ़ें और बताइए कि क्या ये वाक्य इस पिक्चर पे, इस फोटो पे फिट बैठ रहा है, सटीक बैठ रहा है। देखो ये बोल रहा है मैं कुर्सी पर हूं, क्या ये झूठ बोल रहा है? सोचिए अपने आप से दोस्तों, ये बिल्कुल सच बोल रहा है और ये कह रहा है मैं कुर्सी पर हूं, ये बात बिल्कुल ठीक है। आप जरा एक बार गौर कीजिए नीचे वाले सेंटेंस पे। नीचे वाले सेंटेंस में ये बोल रहा है मैं कुर्सी पर बैठा हूं, क्या ये बात गलत है? तो आप देखेंगे कि दोनों ही वाक्य अपनी अपनी जगह पर बिल्कुल सही हैं, सटीक हैं, बट फिर भी आखिर फर्क क्या है दोनों के अंदर? अरे यही तो मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में बताया था, आप अभी तक नहीं समझ पाए। फिर बोल रहा हूं, वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, उस वीडियो को देख लीजिएगा जरूर, आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ जाएगी। इसमें और इस वाक्य में, दोनों वाक्य में सिर्फ एक ही डिफरेंस है, वाक्य दोनों ही ठीक है। इस पिक्चर को देखकर हम दोनों बातें बोल सकते हैं, राइट। अगर आप मुझसे बोले मैं कहां हूं, यानी कि आप मुझसे बोल रहे हैं आप कहां हो, और मैं आपको बोलूं मैं कुर्सी पर हूं, और आपने मेरे को देखा एक कैमरे के अंदर, हाँ यार सही बोल रहे हैं कुर्सी पर है। और अगर मैं बोलूं मैं कुर्सी पर बैठा हूं, तो दोनों ही वाक्य बिल्कुल सच हैं, सटीक हैं, बट दोनों में एक फर्क है। और वो फर्क ही मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में बताया था कि इस दुनिया का कोई भी सेंटेंस हो वो या तो नो एक्शन होगा या फिर एक्शन होगा, बताया था। इधर लिखा था नो एक्शन, ऐसा वाक्य जिसमें सब्जेक्ट कोई भी क्रिया नहीं करता, और यहां पर थे एक्शन सेंटेंसेस जिसमें सब्जेक्ट क्रिया करता है। अब इस वाक्य में देखें अगर मैं इसकी English सिर्फ तभी बना सकता हूं जब मुझे टेंसेज आते होंगे, क्योंकि मुझे इसमें यह बताना पड़ेगा कि ये जो मैं, यानी कि ये जो सब्जेक्ट है, ये जो व्यक्ति है, ये मैं, ये कुर्सी पर कर क्या रहा है, कुर्सी पर बैठा है, बैठने के काम को कर रहा है। इसके लिए मुझे टेंसेज आने जरूरी हैं। लेकिन मैंने आपको बताया था कि अगर आप न्यू लर्नर हैं तो आपको पहले टेंसेज नहीं सीखने हैं, आपको सबसे पहले सीखना है सिंपल सेंटेंसेस, यानी कि ऐसे सेंटेंसेस जिसमें सब्जेक्ट कोई काम नहीं करता, मतलब नो एक्शन के वाक्य, नो एक्शन के सेंटेंसेस आपको सीखने चाहिए। नो एक्शन मतलब जिसमें सब्जेक्ट कोई काम नहीं कर रहा हो। मेरे साथ साथ बोला करो, जिसमें सब्जेक्ट कोई काम नहीं कर रहा हो। क्लियर हो गई बात? चलिए अब इस सेंटेंस को देखिए। अगर मैं ये सेंटेंस बोलूं कि मैं कुर्सी पर हूं तो ये बिल्कुल सटीक है और मुझे इसमें बहुत कम मेहनत लगेगी। इसमें ये जो सब्जेक्ट है मैं, ये कोई क्रिया भी नहीं कर रहा। मतलब मुझे अगर बैठने की English नहीं आती तो भी मैं इस बात को लिख सकता हूं। अगर एक टीचर बोले कि भाई इस पर एक सेंटेंस लिखो, किसी ने इसे लिखा और मैंने इसे लिखा, तो पता है दोनों को एक एक नंबर मिल जाएगा, किसी का नंबर नहीं कटेगा। क्यों? क्योंकि इसने तो सही लिखा, मैंने कौन सा गलत लिखा, मैंने भी तो सही लिखा, मैं कुर्सी पर हूं और मेरे को इसकी English पता भी है। तो हम आज आपको सिंपल सेंटेंसेस को कैसे English में ट्रांसलेट करते हैं उसके बारे में बताएंगे। लेकिन सबसे पहले आपको यह समझना पड़ेगा कि सिंपल सेंटेंसेस का दायरा कितना बड़ा है। आपको याद होगा मैंने बताया था सिंपल सेंटेंसेस कितने परसेंट होते हैं, थ्री परसेंट। और एक्शन सेंटेंसेस कितने होते हैं, एक्शन सेंटेंसेस कितने होते हैं, एक्शन सेंटेंसेस होते हैं नाइंटी सेवन परसेंट। बताया था अपनी प्रीवियस वीडियो में, वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके वीडियो को जरूर देखना। तो सबसे पहले हम थ्री परसेंट पे देखेंगे कि हम क्या क्या सीखेंगे जब हमारा नो एक्शन बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा। मैं आपको शर्त के साथ कह सकता हूं कि सिंपल सेंटेंसेस अगर आपने सही से सीख लिया, आपको English बोलने की शुरुआत हो जाएगी, यानी कि आप English बोलना शुरू कर देंगे। आई शपथ, मैं सच बता रहा हूं, मैं कसम से कह रहा हूं, आपको English बोलनी आ जाएगी, इसको आप विश्वास मानिए, ठीक है। ध्यान से देखना, हम आज आपको बताएंगे कि नो एक्शन सेंटेंसेस में कितना बड़ा क्राइटेरिया है, कितनी मेहनत आपकी लगने वाली है, क्या बहुत ज्यादा मेहनत है, क्या थक कर बैठ जाओगे आप। ध्यान से देखिए, सबसे पहले मैंने आपको बताया इस सेंटेंस के अंदर सेम इसमें यहां पर एक लड़की कार में है। अब देखो मैंने बोला अगर मैं कार में हूं तो ये क्या गलत सेंटेंस है? नहीं। और मैं कार चला रही हूं, ये दोनों ही वाक्य ठीक हैं। ये कार चला भी रही है ये भी सही है, और ये कार में है ये भी ठीक है। अगर ये बोले मैं कार चला रही हूं तो भी सेंटेंस करेक्ट है, लेकिन अगर बोले मैं कार में हूं तो भी कौन सा इसने झूठ बोला, ये कार में ही तो है। लेकिन यहां पर आपने देखा कि मैं के द्वारा कार को चलाने की बात हो रही है, यानी कि टेंसेस, क्रिया का वाक्य, एक्शन सेंटेंसेस। लेकिन अगर मैं बोलूं मैं कार में हूं तो मैंने अपनी एक स्टेट बता दी कि मैं कार में हूं, मैं कोई काम तो नहीं कर रही, तो ये नो एक्शन होते हैं, ठीक है। अब चलिए यहां पर, अब यहां पर इस चीज को आप जो ध्यान से देख रहे हैं, इनको सही से पढ़ना और समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि दोस्तों जब तक आपको ये समझ में नहीं आएगा आप किसी भी सेंटेंस को English में ट्रांसलेट कर ही नहीं सकते। तो यहां पर पहले आपको नींव समझनी पड़ेगी कि एक सेंटेंस को English में ट्रांसलेट कैसे किया जाता है। ठीक है, यहां तक समझ आया? बड़े ध्यान से देखना। अगर मान लीजिए सेंटेंस को हिंदी में हम क्या बोलते हैं? हम बोलते हैं वाक्य, ये बात तो मानते हो, ठीक है। अब मान लीजिए ये वाक्य सामने लिखा हुआ है आपके और आपको इसे English में ट्रांसलेट करना है। जिन्हें English आती है I hope कि वो English बना चुके होंगे इसकी और वो कमेंट में डाल भी देंगे। ठीक है, जल्दी से कमेंट करिए, मैं समझ जाऊंगा कि आपको इसकी English आती है। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि ऐसे स्टूडेंट जिनको ना पता हो कि इनकी English क्या होती है या इसे कैसे English में ट्रांसलेट किया जाता है, तो उनके लिए तो ये वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही आपको भी पता चलेगा कि कैसे सेंटेंस को फॉर्मेशन में लाया जाता है। देखिए यहां पर आप ये हमेशा याद रखना, कोई भी सेंटेंस होगा उसमें एक सब्जेक्ट जरूर होगा। सब्जेक्ट कौन होता है? एक वाक्य के अंदर जब आप English बनाते हो तो सबसे पहले जो लगता है, अधिकतर 90% सबसे पहले जो लगता है वो होता है सब्जेक्ट। और सब्जेक्ट क्या होता है? किसी नाम, यानी कि किसी का नाम, ध्यान से सुनना, और जिसके बारे में बात हो, अगर ये दोनों में से कोई शर्त पूरी हो रही है वही सब्जेक्ट होगा। जैसे यहां पर किसी का नाम, अब यहां पर बताइए किसी का नाम है रोहन, मोहन, सोहन, तो आप कहोगे सर किसी का नाम नहीं है, बिल्कुल सही है, नहीं है। लेकिन अब दूसरी शर्त तो देखो, जिसके बारे में बात हो। अब एक बात बताइए, आप मेरे दोस्त हैं, इसमें किसके बारे में बात हो रही है आप बता सकते हैं? क्या आप कमेंट कर सकते हैं मुझे अभी? आप मेरे दोस्त हैं, इसमें सब्जेक्ट क्या है, कमेंट कर सकते हैं मेरे बताने से पहले? जल्दी से करिए। अब मैं समझाता हूं। मेरे दोस्त हैं, ये तो एक बात है जो बताई गई है कि मेरे दोस्त हैं, लेकिन बात हो रही है मेरे दोस्त कौन हैं। अगर आप यहां पर कौन लगा दो, मेरे दोस्त कौन हैं, तो आपका आंसर निकल के आ जाएगा। अगर आप बोलें मेरे दोस्त कौन हैं, तो आंसर निकल के आएगा आप। तो दोस्तों हमारे इस सेंटेंस के अंदर ये जो आप है ना, यही हमारा सब्जेक्ट है। आपके बारे में बात हो रही है, आप, आप मेरे दोस्त हैं, आप मेरे स्टूडेंट हैं, आप मेरे सब्सक्राइबर हैं। अब मेरे सब्सक्राइबर भी हो सकते हो, मेरे दोस्त भी हो सकते हो, मेरा भाई भी हो सकता है, मेरी बहन भी हो सकती है, लेकिन है कौन? आप। तो जिसके बारे में बात हो वो वर्ड पकड़ो और वही हमारा सब्जेक्ट होता है। यहां हमें ये सब्जेक्ट मिल गया, ठीक है। ध्यान से देखना वीडियो को बड़े तरीके से, आपको आज English बनाना सिखाऊंगा मैं, हिंदी को English में कैसे बनाते हैं, ध्यान से देखना, ठीक है।
अब उसके बाद सब्जेक्ट हमें छांटना आ गया। फिर मैंने आपको बताया कि कोई भी सेंटेंस होगा उसमें एक टाइम ऑफ वर्ड जरूर होगा। टाइम ऑफ वर्ड मतलब समय। भाई आप मेरे देखो, इस दुनिया में वो लोग भी हैं जो अभी पैदा नहीं हुए, वो अभी आएंगे, ठीक है। जैसे आप हो, आप कुंवारे हो अभी, अभी आपकी शादी होगी तो शादी किससे होगी? जिससे होगी आपकी बीवी भी आएगी, और लड़की हो तो आपका पति भी आएगा, और जब बीवी और पति आएंगे तो फिर बच्चे भी आएंगे। तो अभी आ गए क्या? वो अभी आए नहीं है ना, आएंगे ना। तो इस दुनिया में फ्यूचर भी है जो आएगा, इस दुनिया में प्रेजेंट भी है। जैसे अभी अगर आप शादीशुदा हो तो आप बोलोगे मेरी बीवी है, है अभी ये ये बैठी हुई, आपका वीडियो ही देख रहे हैं, हम दोनों साथ में बैठ के देख रहे हैं। आपकी बीवी बोलेगी मेरे हस्बैंड है, हैं, तो प्रेजेंट भी है। अच्छा पास्ट भी तो हो सकता है। जैसे मैं बोलूं कि रोहन के पिताजी थे बट अब इस दुनिया में है नहीं, मोहन के पिताजी थे बट अब है नहीं। तो गांधी जी थे कि नहीं थे? ये थे ही नहीं। गांधी जी थे, अब हैं नहीं है, ये है पास्ट जो चले गए, ये पास्ट है। तो इस वाक्य में कि आप मेरे दोस्त हैं, अब मैं बोलूं गांधी जी मेरे दोस्त हैं, ये सेंटेंस सही है। अगर मैं महात्मा गांधी जी की बात कर रहा हूं तो क्या ये बात सच है कि महात्मा गांधी जी मेरे दोस्त हैं? हैं थोड़ी, महात्मा गांधी जी तो गए, तो मैं बोलूंगा महात्मा गांधी जी मेरे दोस्त थे। तो जो मैं आपको बोलूंगा महात्मा गांधी जी मेरे क्या हैं या क्या थे या क्या होंगे, ये जो हैं, थे और होंगे, ये जो तीन बातें हैं, इससे ही तो पता लगेगा आपको कि मैं आपको बताना जो चाह रहा हूं वो प्रेजेंट है, पास्ट है या फ्यूचर है। ये भी तो बात है, है ना। तो यहां पर इस वाक्य में भी आपको यह देखना होगा कि आपका और मेरे दोस्त का जो संबंध है वो प्रेजेंट का है या पास्ट का है या फ्यूचर का है। तो यहां पे क्या लगा हुआ है, लास्ट में देखो आप क्या लगा हुआ है, है लगा हुआ है, लगा हुआ है। तो ये जो टाइम ऑफ वर्ड होते हैं ये समय की सूचना देते हैं। इसमें आपको क्या क्या मिल सकता है, आपको है मिल सकता है देखने के लिए, है ना, हो मिल सकता है, और एक और है होता है, हम हैं, है ना, और क्या मिल सकता है, था, थे, थी मिल सकता है देखने के लिए, और फ्यूचर हुआ तो होगा, होगी, होंगे मिल सकता है। ये मैं आपको अभी समझाऊंगा, ये अभी पूरी टेबल में बताऊंगा, होगा, होगी, होंगे, यही तो आपको मिलेंगे। तो अगर ये है तो प्रेजेंट है ना, और अगर ये है तो पास्ट, और अगर ये लिखा हुआ है वाक्य के अंत में तो क्या है, फ्यूचर। अब आप ही मुझे बताओ कि ये क्या लिखा हुआ है, ये है लिखा हुआ है। तो यानी कि हमें टाइम ऑफ वर्ड को छांटना आना चाहिए। हमारे कोई भी वाक्य के अंदर, कोई भी वाक्य जब आज के बाद आप English में ट्रांसलेट करोगे तो आप याद रखिएगा कि उसके अंदर या तो है हूं हो, या था थे थी, या होगा होगी होंगे, जरूर होगा, अवश्य होगा। अगर आप Simple Sentences को बना रहे हैं या बोल रहे हैं तो याद रखना ये बात। तो इनकी जाहिर सी बात है, जब ये है है तो है कि कोई English भी तो होगी। और ध्यान रखना 99.9% स्टूडेंट्स जब English को बोलना सीखते, मैं उनकी बात नहीं कर रहा, हेलो हेलो आपसे बात कर रहा हूं, सोना मत, ये मोबाइल को सही से देखो, पकड़ो कसके।
हम उनकी बात नहीं कर रहे जिन्हें English आती है, वो तो लगाते ही हैं, उन्हें तो लगाना ही पड़ेगा क्योंकि उन्हें आती है। Even I know English, how to speak it. I use, I use is am are, I use was were, I use will be, I use has have had will have, I know where to use them. लेकिन कहाँ यूज करना है ये आपको सिखा रहा हूं मैं आज, तो वो होगा जरूर। इनकी English तो होगी ना, इसे लगाना मत भूलना। 99.9% बच्चे जब English को सीख रहे होते हैं इसको लगाना ही भूल जाते हैं। अब मैं बोलूं महात्मा गांधी मेरे दोस्त, बस इतना बोल के छोड़ दूं, अब आपको क्या पता चला? हैं, थे, होंगे, कुछ तो बोल। आप यही तो बोलोगे सर कुछ तो बोलो। मैं बहुत जल्द अपनी वीडियो लेकर, अब लेकर क्या आया था, आऊंगा, लेकर आया हूं, क्या बोलूं, कैसे पता चलेगा आपको? इसीलिए याद रखना, time of word plays a major role in a sentence. एक सेंटेंस के अंदर टाइम ऑफ वर्ड बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। Remember this thing, keep this thing in your mind, right, mind it कि ये टाइम ऑफ वर्ड, इसके बिना आपकी गेम खत्म है दोस्तों। सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट तो बदलते रहते हैं, कभी मैं तेरा दोस्त, कभी तू मेरा दोस्त, मेरी मम्मी उसकी सहेली और उसकी बहन राधा के घर पर, ये सब होता रहेगा। लेकिन हैं, थे या होंगे, ये मेजर रोल है जिसके बारे में ये वीडियो बन रही है। इसको सही से समझ लेना आज, ठीक है। तो टाइम ऑफ वर्ड को तो भूलना ही मत, जो समय की सूचना देने वाले शब्द होते हैं। वाह, ठीक है। आप देखो दो चीजें आपको पता चली, एक तो आपके बारे में पता चला और एक हैं के बारे में पता चला, दो के बारे में पता चला। अब सोचो क्या लिखा है यहां पर, ऑब्जेक्ट की पहचान कैसे करोगे, किसी ऑब्जेक्ट की पहचान कैसे करोगे भाई? देखो लिखा है सब्जेक्ट और टाइम ऑफ वर्ड को छोड़कर। पहले मैं देखूं आपको सही दिख रहा है कि नहीं दिख रहा, रुको। आ, एकदम मस्त दिख रहा है आपको, एकदम क्लियर दिख रहा है, ठीक है। हाँ वीडियो थोड़ा सा वो हो रहा है ना, रुकिए एक मिनट। आ, हाँ अब वीडियो शायद धुंधला नहीं होगा, ठीक है। चलिए अब देखिए ध्यान से, कह रहा है सब्जेक्ट और टाइम ऑफ वर्ड्स को छोड़कर, यानी कि इसके अलावा वाक्य में जो कुछ बचता है वो क्या होगा, वो ऑब्जेक्ट होगा। वो क्या होगा, वो ऑब्जेक्ट होगा। तो अब जरा इस सेंटेंस को ध्यान से देखो, आप हमारा क्या है, सब्जेक्ट है, है हमारा क्या है, है हमारा टाइम ऑफ वर्ड है, है ना। अब इन दोनों को छोड़ दो, आप और हैं को देखो ध्यान से, मैंने आपको ढका, मैंने हैं को ढका। अब आप बताओ क्या दिख रहा है आपको, क्या दिख रहा है बताइए। तो आप कहोगे सर मेरे को सिर्फ मेरे दोस्त दिखाई दिया, यही है ऑब्जेक्ट।
हेलो, कुछ समझ आ रहा है? आपको ही पढ़ा रहा हूं मैं, ऐसे ही पढ़ाता हूं जैसे सामने बैठे हुए हो, मोबाइल वोबाइल नहीं है। क्या है ये मेरे दोस्त? यही है आपका ऑब्जेक्टिव पार्ट। ठीक है, क्लियर हो गई बात यहां तक? आवाज एकदम क्लियर आ रही है? वेरी गुड। ठीक है, तो हमारा ये है सब्जेक्ट, ये है टाइम ऑफ वर्ड और ये है ऑब्जेक्ट। आपको छांटना आ गया। एक और चीज होती है जो यहां है नहीं, पहले तो लगाते हैं। हिंदी का कोई भी वाक्य जब उसका अंत होता है तो लास्ट में लगा होता है पूर्ण विराम। ये मैंने जानबूझ के नहीं लगाया ताकि आपको सिखाऊं। जैसे ही पूर्ण विराम लगा हुआ है वैसे ही जब इसे अंग्रेजी में लेके जाओगे तो वहां बन जाएगा ये फुल स्टॉप। ये दोनों ही, ये हिंदी में बताता है वाक्य खत्म हो गया, दूसरा बोलो। ये फुल स्टॉप बताता है कि English का सेंटेंस एंड हो गया है, बंदा आप कुछ कहना नहीं चाहता, अब दूसरी बात बोलेगा। क्लियर हो गई बात? वाक्य के अंत की पहचान है, निशानी है ये क्या? Full stop. तो एक सेंटेंस के अंदर आपको मैक्सिमम क्या देखने को मिलेगा? एक सब्जेक्ट, एक टाइम ऑफ वर्ड, एक ऑब्जेक्ट और फुल स्टॉप। ठीक है, यहां तक पहुंच गए। चलिए अब एक सेंटेंस और लेते हैं और उसमें आ देखते हैं कि कैसे हम सब्जेक्ट को छांटते हैं, क्योंकि अभी आपको छांटना नहीं आया है। ओवर कॉन्फिडेंट मत होना। अब देखो जरा ध्यान से मैं क्या बता रहा हूं, बड़े ध्यान से देखो। चलिए आगे चलते हैं। अब ये आ गया सेंटेंस नंबर टू आपके सामने। ये आपको ये बताएगा सेंटेंस कि आपकी अभी तक कितनी रुचि, इंटेलिजेंस बढ़ गया है, बढ़ गया है यानी कि गेन हो गया है इस बात को समझने में। अब लिखा है रमा कार में है। अब यहां पर देखिए आप नहीं लिखा, यहां पर हमारा सब्जेक्ट क्या है, किसके बारे में बात हो रही है, कार में कौन है, बस ये निकाल लो, आपको आंसर मिल जाएगा। कार में कौन है तो आपका आंसर होगा सर रमा। बस यही है हमारी सब्जेक्ट। तो रमा हो गई सब्जेक्ट। क्या हो गई रमा? रमा हो गई हमारी सब्जेक्ट। देखो अभी मैंने English नहीं बनाई है क्योंकि English तो बन जाएगी, इसकी English बन जाएगी, इसकी English में मैं जानता हूं, आप भी जानते हो, बहुत सारे स्टूडेंट जानते होंगे, लेकिन बनेगी कैसे, इसके रूल क्या होते हैं। जब आप अपने बच्चों को सिखाना चाहते हो तो कैसे सिखाओगे? अगर आप हस्बैंड वाइफ इस वीडियो को देख रहे हैं तो, अगर आप खुद एक टीचर हैं, आपको नहीं पता पढ़ाना कैसे होता है, तो आज आप इस वीडियो को देखिए सीख जाएंगे। अगर आप एक स्टूडेंट हैं और आपको नहीं पता मैं अपने दोस्त को कैसे बताऊं कि मैं English ऐसे बोल लेता हूं, तो ये वीडियो आपके काम आने वाली है। ठीक है, तो यहां पर देखिए ये रमा क्या है, ये है सब्जेक्ट। तो भैया सब्जेक्ट पता चला। अच्छा अब क्या है, अब हमें छांटना है टाइम ऑफ वर्ड। तो टाइम ऑफ वर्ड क्या लगा हुआ है, हमें पता है लास्ट में लगा होता है, ये हमेशा लगा हुआ है, present tense है, है की बात हो रही है, यानी कि रमा कार में इस वक्त अगर देखोगे तो मिलेगी, है वो कार में, अभी थी ना कार में, रमा कार में है। है क्या है, है हमारा टाइम ऑफ वर्ड है, और है लगा हो तो हमें पता चल जाता है कि हम प्रेजेंट की बात कर रहे हैं, है ना, प्रेजेंट की बात कर रहे हैं। यहां समझना इस बात को, ठीक है। अच्छा टाइम ऑब्जेक्ट कैसे छाटेंगे? ऑब्जेक्ट कहता है रमा को छोड़ दो और है को छोड़ दो, बीच में जो भी बचा वो क्या होगा, ऑब्जेक्ट। बहुत इंपॉर्टेंट बातें बता रहा हूं ये, इसको हल्के में मत ले लेना जो पढ़ा रहा हूं आज मैं आपको। कहीं सोचो बंद करो यार वीडियो, ये कोई टॉपिक है, ये ऐसे English कैसे आ जाएगी? ऐसे ही आएगी, ऐसे ही आएगी, ये ध्यान रखना बात, इसको समझना पड़ेगा आपको, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये यूट्यूब पे होता नहीं है, हम ले आए हैं डमरू बजा के। ध्यान से देखो, ठीक है। रमा कार में है, कैसे पता चला? रमा सब्जेक्ट सबसे लास्ट में लगा हुआ है वो टाइम ऑफ वर्ड प्रेजेंट, और दोनों को छोड़कर बीच में जो बचा वो हमारा ऑब्जेक्ट, और लास्ट में पूर्ण विराम जो होता है ये English में जाके बन जाता है फुल स्टॉप, ठीक है। अब मैं एग्जांपल में थोड़ा सा लिख देता हूं, लेकिन आप, आप कुछ सोचना मत, ठीक है। तो मैं इसकी English लिखूंगा रमा is in car और मैं लगा दूंगा फुल स्टॉप। एक एक बूंद से बूंद टकराएगी, ध्यान से देखना। रमा रमा, कार कार, है है, में में, एक एक बूंद, रुको, पूर्ण विराम, फुल स्टॉप। एक दो तीन चार पांच, ठीक है। यहां पे भी एक दो तीन चार पांच, देख लो आप ध्यान से। अब आप ये मत कहना सर यहां चार क्यों हैं, भाई यहां भी चार हैं, वहां भी चार हैं, लेकिन एक और चीज है, वो क्या है पता है? ये जो मे लगा हुआ है ना, मे, ये मे, ये प्रेपोजिशन होती है, प्रेपोजिशन, जो अभी इस पे फोकस मत करो, ये मैं आपको पार्ट थ्री में बताऊंगा। ये पार्ट टू को सही से देखो, पार्ट वन देखा था ना, अब पार्ट टू को सही से देखो, थ्री में बताऊंगा। ऐसे ही पार्ट चलेंगे, कोई 80 85 पार्ट्स होंगे, ये पूरे चलते रहेंगे इस पे चैनल पे, ये पार्ट्स पूरे सही से देख लेना, ठीक है, आपको पूरी English आ जाएगी। ये समझ में आया? चलिए अब मैं आपसे पूछूं कि, कि आपने क्या सीखा, आपने क्या सीखा, तो चलो जवाब दो जरा कमेंट बॉक्स में, ठीक है। जब तक ये वीडियो पड़ी रहेगी यूट्यूब पे, कमेंट्स आते रहेंगे, कमेंट बॉक्स में जवाब दो। मुझे बताओ ये सेंटेंस जो लिखा हुआ है इसमें बताइए सब्जेक्ट क्या है, ऑब्जेक्ट क्या है, टाइम ऑफ वर्ड क्या है, और फुल स्टॉप जो है, फुल स्टॉप तो पता ही है ना तुम्हें, ये पूर्ण विराम जो है ना ये फुल स्टॉप हो जाता है, और ये है ना ये टाइम ऑफ वर्ड है, ठीक है। ये लो मैंने बता दिया, time of word, T of W लिख दिया मैंने शॉर्ट फॉर्म। अब मुझे बता दो इसके अंदर तेरे भाई का लड़का चोर, बताओ इसमें सब्जेक्ट क्या है। अगर आप सच में अब सीख गए हो ना तो पता लगाओ इसमें सब्जेक्ट क्या है। तो मैं यकीनन बता रहा हूं, सबसे पहला कमेंट जिसका जबरदस्त होगा ना, मैं उसको पिन करने वाला हूं इस वीडियो के अंदर, वो पिन हो जाएगा, ठीक है। इस वीडियो को देखने के बाद जो सबसे पहला कमेंट करेगा, सही कमेंट, ठीक है। फिलहाल मैं आपको बता देता हूं, तेरे भाई का लड़का चोर है, इसके अंदर जो हमारा सब्जेक्ट है, अच्छा ये बात बता दूं आपको, कभी ये मत सोचना कि सर सब्जेक्ट ना इतना सा होता है। <laughs> सब्जेक्ट कितना होता है, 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 सब्जेक्ट कितना होता है। भाई सब्जेक्ट क्या बता दूं बस आपको, यमुना नदी की जो लंबाई है ना, इतना बड़ा सब्जेक्ट भी हो सकता है। ये मत सोचना इस बोर्ड को खत्म नहीं कर सकता सब्जेक्ट, बहुत बड़ा सब्जेक्ट भी हो सकता है। अब ये सेंटेंस को ध्यान से सुनो, आपके पापा के दोस्त की बहन की सास के सगे दामाद के लड़के के चाचा के ताऊ का बेटा मेरा एक सब्सक्राइबर है। आपको पता चला, इसको मैं खुद भी दोबारा नहीं बोल सकता। ये जितना भी मैंने बोला ये सारा सब्जेक्ट था, लेकिन लेकिन ऑब्जेक्ट था सिर्फ मेरा सब्सक्राइबर है। इसी तरह से मैं बोलूं मेरा सब्सक्राइबर कौन है, तो वो पूरा ग्रंथ जो मैंने अभी बोला है ना, ये आपको दोहराना पड़ेगा और यही सब्जेक्ट है। पॉइंट समझ में आया? समझ में आया ना? तो लाइक कर दो वीडियो को फटाफट, लाइक कर देना अगर समझ आ गई हो ये बात तो। ध्यान से देखो, अब पता करो ये चोर कौन है, बस पता करो ये चोर कौन है। अगर आप कौन लगा दो, चोर कौन है, बस इसका आंसर दे दो, आपका सब्जेक्ट निकल के आ जाएगा। अगर किसी सेंटेंस में आपको सब्जेक्ट ना पता चल रहा हो तो कौन लगा के सब्जेक्ट निकाल सकते हो। देखो चोर कौन है, तेरा भाई। सोचो तेरा भाई सब्जेक्ट हो सकता है इसके अंदर। भाई चोर है क्या? पता करो ना चोर कौन है, तो आपको पता चलेगा ये लड़का चोर है। लड़का किसका है? तेरा, मेरा, रोहन का, सीमा का, गीता का, किसका, जूली का, किसका लड़का है ये? पता चलेगा लड़का है भाई का। लड़का किसका है? भाई का। वाह, यानी कि ये पूरा सब्जेक्ट हो गया, ये बात तो पता चल गई। अब ये पता करो ये भाई किसका है, तो भाई है भाई तेरा, मेरा तो नहीं है, तेरा भाई है, तो तेरे भाई का लड़का, ये पूरा कॉन्सेप्ट सब्जेक्ट है, याद रखना ये बात। वहां तो सिर्फ आप सब्जेक्ट था जब मैं पढ़ाना शुरू किया था, फिर धीरे धीरे वो मैं में आ गया, फिर उसमें रमा में आ गया, लेकिन यहां पर मैं और रमा और आप नहीं लिखा, यहां लिखा तेरे भाई का लड़का, और फिर मैंने हाथ नीचे करके बोला चोर है। तेरे भाई का लड़का बहुत शैतान है, तेरी बहन का लड़का पागल है, तेरे पापा का सबसे अच्छा दोस्त रोहन है। देख रहे हो, ये ये सब्जेक्ट है, हाथ नीचे करके जो बोला वो ऑब्जेक्ट है। तुम्हारे मोबाइल फोन की बैटरी घटिया है, अब पता चला सब्जेक्ट क्या है। जिसको यूं करके बोल रहा हूं उतना सब्जेक्ट है, हाथ नीचे करते ही ऑब्जेक्ट है, हाथ नीचे करते ही ऑब्जेक्ट है। इस वीडियो का, इस वीडियो का साउंड बहुत अच्छा है, समझ रहे हो आप सब्जेक्ट क्या है? ये है सब्जेक्ट, समझो बात को, ठीक है। अब देखो यहां पर हमें सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट और टाइम ऑफ वर्ड छांटना आ गया, आ गया, यहां तक आ गया, यहां तक चीजें समझ में आ गई। अब मैं जो आपको बताने वाला हूं और जो दिखाने वाला हूं, तोते उड़ जाएंगे अगर ये टेबल याद नहीं की तो। मतलब अगर जो टेबल मैं बताने वाला हूं और ये टेबल आपने याद नहीं की, अब इन्हें कौन बताए, आप English नहीं सीख सकते अगर आपने ये टेबल याद नहीं करी तो। और आप लोग ये हंसो मत, ये वीडियो देख रहे हो जितने भी यहां पे बैठ के, अगर आपने ये टेबल याद नहीं करी भाई English नहीं सीख सकते, आपको ये टेबल याद करनी ही पड़ेगी अगर आप English को बोलने की शुरुआत कर रहे हो तो। मैंने तो कई ऐसे लोग भी देखे हैं जिनको English बोलनी आती है, लेकिन फिर भी इस टेबल में कई ऐसे वर्ड्स हैं जिसको वो गलत लिख देते हैं, और या फिर उस वर्ड की हिंदी नहीं पता, वो कहते हैं सर हमें हिंदी नहीं पता इसकी, बस हम इसे बोल लेते हैं।
ध्यान से देखो क्या है ये टेबल, ऐसी ऐसा क्या बताने वाला हूं। ये लो, अगर आपको ये टेबल याद नहीं है, ईमानदारी से बोल देता हूं, आप English नहीं सीख सकते। And this is reality, this is fact, this is truth, this is this will become universal truth. Damn sure, I am damn sure. You have to learn this table, you should learn this table if you want to speak English fluently. You need to learn this table. ये आपको याद करनी ही पड़ेगी भाई, ठीक है। देखो अब मैं आपको समझा देता हूं, ये समझने वाली चीज है। इस टेबल को समझाने से ये वीडियो लेंदी बनेगी, ये वीडियो जानबूझ के मैं बना रहा हूं, ये वीडियो बहुत लेंदी बनने वाली है, लेकिन मुझे आपको सिखाना है, इसलिए मैं खुलकर विस्तार से लंबी वीडियो बना रहा हूं। ध्यान से इस टेबल को समझ लेना, यूट्यूब पे पहली बार पढ़ा रहा हूं मैं ऐसे। देखो टेबल नंबर वन, ये याद करनी बहुत जरूरी है। आई मतलब मैं। देखो एक बात ध्यान रखना दोस्तों, तीन चीजें हैं मेरे बारे में। एक तो मैं, ठीक है, एक तो मैं, दूसरा मेरा कोट, पॉइंट समझो पॉइंट। एक तो मैं, मैं मिलाप गुप्ता, मेरा पेन, मेरा माइक, मेरा कोट, मेरा निक्कर, मैं निक्कर पहना हुआ नीचे, आप सोच रहे हो पैंट पहनी हुई है, नहीं, मैं सच ही बोलता हूं, ठीक है। ऐसे ही मेरा रिमोट, ऐसे ही ये लो मेरी कैप, मेरा रिमोट, ये मेरा मेरा क्या है, ये मेरा मेरा, ये तेरा तेरा, ये हमारा हमारा, ये उनका उनका, ये उसका उसका, ये उसकी उसकी है, इसका इसका, ये सब है। और ये आपको याद करना पड़ेगा, इनको वापस तो रख दूं, थक जाऊंगा नहीं तो, रुको, ठीक है। तो यहां तक पता चला आपको। तो ये मैं, मैं को, ये मैं होता है, ऐसे लिखते हैं मैं, एम ए I N, मैं, मैं, है ना। और मैं की English होती है आई। और इसीलिए मैंने आपको कहा था कि जो होता है ना कि मात्राओं का ज्ञान करो, छोटे ऊ की मात्रा हो तो यू लगाओ, बड़े ऊ की मात्रा हो तो डबल ओ लगाओ, पूजा कैसे लिखते हैं, सीमा कैसे लिखते हैं, वो नाम लिखने की English सिखाई है। ये असली English तो आप अब सीख रहे हो, इस चक्कर में मत रहना, ये अलग होती है। इसमें याद करना पड़ेगा कि मैं को ऐसे नहीं, ये तो हिंदी वाली English है भाई, ये English वाली English है, ये English वाली English है, ये हिंदी वाली English है। मैं को ऐसे लिख दिया मैं, तू को ऐसे लिख दिया तू, है ना, तुमको लिख दिया तुम, ये तुम नहीं है, यहां पर तुम की English हो जाएगी भाई यू, याद रखना ये, यहां पे क्या English हो जाएगी यू। इसीलिए मैं की English होती है आई। और जो मेरा है, मेरे से संबंधित है, जिसे मैं पोजेस करता हूं, इसे बोलते हैं प्रोनाउन। ये प्रोनाउन कौन होते हैं पता है? जो सब्जेक्ट की जगह पर आ जाते हैं। जैसे मैं बोलूं रोहन एक अच्छा लड़का है, रोहन एक बुरा लड़का है, रोहन चोर है, रोहन मेरी क्लास में ही तो है, रोहन के पापा बड़े शर्मीले हैं, रोहन की मम्मी, आप पता क्या कहोगे क्या क्या रोहन रोहन लगा रखा है तूने, तो आप बोर हो जाओगे। इसीलिए प्रोनाउन का यूज होता है। जैसे रोहन एक अच्छा लड़का है, अब मुझे दोबारा रोहन के बारे में बोलना है कि रोहन एक बुरा लड़का भी है, तो मैं बोलूंगा रोहन एक अच्छा लड़का है, वह बुरा है, उसके पापा शरारती हैं, उसकी मम्मी बहुत तेज है। मैं उसे, किसे? रोहन को, मैं उसे जानता हूं, मैं उसे जानता हूं, मैं उसे पीटूंगा। देख रहे हो आप ये टेबल कैसे काम कर रही है? इसीलिए आपको बता रहा हूं, ये होते हैं जो बीच में ये पॉजेसिव होते हैं, अधिकार करने, कब्जा करना हो ना कब्जा, तो इन्हें लगाओगे आप। मैं आपसे बोलूं हाँ भाई कार किसकी है, आप क्या बोलोगे? अरे आप वीडियो देख रहे हो मेरी, आपके हाथ में मोबाइल है, मैं आपसे पूछता हूँ ये मोबाइल किसका है, क्या बोल रहे हो आप? हैं, सुनाई नहीं दिया, तेज बोलना थोड़ा। मेरी है ये बोल रहे हो, क्या है ये? यही तो बोल रहे हो आप, मेरी है, तेरी है, उसकी है, हमारी है। अरे ये भजन सुन रहे हो, मेरी तेरी हमारी उसकी, ये है पॉजेसिव, इससे कब्जा करते हो आप। मेरा एसी बाहर निकल, मेरा इंस्टीट्यूट बाहर निकल, मेरा ऑफिस, तेरी गाड़ी अपने पास रख। ये पॉजेसिव हैं, इन्हें कब्जा करना बोलते हैं। हमारा, हमारा, हम कहते हैं हमारा, हाँ हमारा, तेरा कुछ नहीं है, सब हमारा है, ऐसे। ये पॉजेसिव है, ये हम हैं, ये हमारे पॉजेसिव हैं। और ये क्या है फिर, ये क्या है पता है? अब इसको ज़्यादा गहराई में मत लेके जाओ, बस आपको एक टेबल याद करनी है। आई मतलब मैं, माई मतलब मेरा और मी मतलब मुझे। लेकिन अगर इन तीनों में से किसी एक को भी आप याद नहीं कर पाए और आप भूल गए तो दोस्तों आप English इसलिए नहीं बोल पाओगे क्योंकि मैं से रिलेटेड आप सारे सेंटेंस बोलोगे, माई से रिलेटेड बोलोगे, लेकिन मी से रिलेटेड नहीं बोल पाओगे तो फंस जाओगे। इसलिए पूरी टेबल याद करनी जरूरी है। ऐसे ही यू, तुम, तुम्हारा की English होती है योर और तुम्हें की English होती है यू। इसी तरह से हम की English we, हमारा की English are और हमें की English अस। सेम उसी प्रकार से ज़्यादा लोग हों, दो या दो से ज़्यादा हों तो दूर खड़े हों, हम बोलते हैं वे, तो बोलते हैं दे। इसी तरह से उनसे रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें होंगी दुनिया में, तो उनका देयर और उसके बाद उन्हें के लिए देम। इसी तरह से ही लड़के के लिए, किसके लिए? बॉय के केस में, बॉय के केस में ही वह के लिए, उसका हिज और उसे हिम। ऐसे ही अगर गर्ल है यानी कि लड़की है, गर्ल है, तो वह के लिए शी, हर बोलेंगे उसकी और इस हर को बोलेंगे उसे। याद रखना, ठीक है, क्योंकि आगे काम आएंगे, जब हम जब हम आगे सीरीज बढ़ाते जाएंगे ना तो आपको English काम आएगी, ध्यान रखना। इट लगता है किसके लिए?
निर्जीव वस्तु के लिए और सजीव दोनों के लिए अब इसका यूज होता है। मतलब मैं कोई जिंदा है बाहर, जैसे कोई कुत्ता है, कुत्ता मरा थोड़ी जिंदा है, तो मैं बोलूंगा it is a dog, यह एक कुत्ता है। मैं बोलूंगा it is an elephant, ये एक हाथी है। तो इट का यूज निजी, निर्जीव और सजीव के लिए। मैं बोलूंगा ये क्या है, ये एक मार्कर है, तो मैं बोलूंगा it is a marker, ये मार्कर है, it is a marker, ठीक है। इसी तरह से यह इसका के लिए हम बोलते हैं इट्स, और इट यानी कि इसे। तो ये टेबल आप याद जरूर कर लेना, टेबल नंबर वन, ठीक है। अब चलो यहां पर, और ये क्या है ध्यान से देखो, इसको अगर आपने देख लिया और समझ लिया तो आधी लड़ाई तो आप आज जीत गए। मतलब ये वीडियो आपको इतना हेल्प करने वाली है आने वाले फ्यूचर में। अगर आप नए लर्नर है ना, नए लर्नर मतलब न्यू लर्नर हैं, तो आपको ये वीडियो बहुत काम आने वाली है, ध्यान से देखना। आपको बताया था ना मैंने अभी, महात्मा गांधी मेरे दोस्त हैं, महात्मा गांधी मेरे दोस्त थे, मेरे दोस्त हैं, महात्मा गांधी मेरे दोस्त थे या महात्मा गांधी मेरे दोस्त होंगे, बताओ तीनों में से कौन सी बात सच है? तो आप कहोगे कि सर ये वाली सही है क्योंकि महात्मा गांधी जी अब दुनिया में है नहीं। तो आप बोलोगे सर महात्मा गांधी आपके दोस्त थे बट है नहीं और होंगे भी नहीं, क्योंकि महात्मा गांधी जी दोबारा आए और मैं दोबारा जन्म लूँ और दोबारा हम दोस्त बने, ऐसा कुछ है नहीं, और मैं वीडियो दोबारा बना दूँ, यानी कि ये बात सच है। इसी तरह से ये जो है ना, ये आपको बताएंगे कि आपकी कौन सी बात कब की है। क्या बताएंगे? आपकी कौन सी बात कब की है। मैं अगर आपसे पूछ ही लूं आपकी मम्मी कहाँ है, तो आप क्या बोलोगे? मेरी मम्मी, अगर मैं आपसे पूछ लूं कि आपकी मम्मी किचन में है, अगर हैं तो आप बोलोगे हाँ मेरी मम्मी किचन में है, तो आप इसमें बात करोगे। ध्यान से सुनना। अगर आपने बोला कि मेरी मम्मी किचन में है नहीं, थी, अभी कहीं गई, मेरी मम्मी किचन में है नहीं, मेरी मम्मी किचन में थी, तो आप यहां बात करोगे। अगर आपने बोला कि नहीं नहीं अभी तो डांस क्लासेस में है मेरी मम्मी, मेरी मम्मी किचन में होंगी, पाँच मिनट बाद आप आओ, मेरी मम्मी घर पे ही होंगी, पाँच मिनट बाद आओ, मैं आपको यहीं मिलूंगा। ये जो होता है ना आने वाला फ्यूचर, ये यहाँ चलेगा। क्लियर हो गई बात? इसीलिए यहाँ पे कैटेगरी बनी हुई है। अब किसके साथ क्या लगता है ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, किसके साथ क्या लगता है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अगर मैं बोल रहा हूं तो देखो मैं क्या बोल रहा हूं, मैं घर पर हूं, हूं। अगर मैं बोलूं तुम घर पर हूं, आपके पापा एक टीचर हूं, तो आप हंसने लग जाओगे, कहोगे सर हिंदी नहीं आती आपको। अंग्रेज आप पे हंसेगा अगर आपने इसमें लफड़ा कर दिया तो। यही समझाना चाह रहा हूं। तो आई के साथ हूं यानी कि एम लगता है, ऐसे ही आई के साथ हैव लगता है। पास्ट में आई के साथ वॉज और हैड लगेगा। बस सिर्फ समझ लो, सिर्फ समझ लो, अभी करा कुछ नहीं है, सिर्फ समझ लो। ऐसे ही आई के साथ फ्यूचर में will be, Will be या will have लगता है। क्लियर हो गई बात? देखते जाओ देखते जाओ, ध्यान से देखो, चीजों को समझना है, ग्रैब करो। इसी तरह से यू के साथ आर लगता है और हैव लगता है, यू के साथ वर और हैड पास्ट में, और फ्यूचर में will be और will have लगता है। सेम ऐसे ही वी, वी का मतलब होता है हम। अगर आप प्रेजेंट में बात कर रहे हैं तो वी के साथ आर और हैव, पास्ट में वर और हैड, और फ्यूचर में will be और will have, ठीक है। और इसी तरह से ये सब एक दूसरे के सामने लिखे हुए हैं, आप देख सकते हो। इस टेबल का प्यार से स्क्रीनशॉट ले लो, मैं हट जाता हूं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ले लिया। अब एक बार ना इस टेबल का भी स्क्रीनशॉट ले लो, मैं बताना भूल गया था, ले लिया, आराम से ले लो आप, मैं वीडियो में नहीं हूं अभी, ठीक है, ले लिया आपने। चलिए अब चलते हैं इससे आगे। अब ये जो आपके सामने टेबल दिखाई दे रही है ना, इस टेबल को बड़े ध्यान से सुन लो और समझ लो, ठीक है। देखो ध्यान से, इसको आप देखने के बाद लगभग एक, एक एहसास आज आपको हो जाएगा कि अच्छा English की शुरुआत ऐसे कर सकते हैं, ये पता लग जाएगा आज, ठीक है। बड़े ध्यान से देखना। अब देखो यहां पर Simple Sentences present, Mahatma Gandhi मेरे दोस्त हैं, पास्ट महात्मा गांधी जी मेरे दोस्त थे, और फ्यूचर महात्मा गांधी जी मेरे दोस्त होंगे। ये तीन बातें हो गई अलग अलग, हैं, थे और होंगे। इनमें से एक सच है, थे, क्योंकि वो अब है नहीं दुनिया में। इसी तरह से आपकी बात कितनी सच है ये बताएगा आप जब अपने सेंटेंस के अंदर प्रेजेंट, पास्ट या फ्यूचर के इन वर्ड्स को लगाओगे। जब आप किसी शब्द के अंदर या किसी शब्द, सॉरी, जब आप किसी सेंटेंस के अंदर, वाक्य के अंदर इनका यूज करते हो तो बंदा समझ जाता है कि महात्मा गांधी आपके दोस्त हैं, ये कह रहे हो आप। जब आप इन शब्दों का यूज करोगे अपने सेंटेंस के अंदर, ये टाइम ऑफ वर्ड्स हैं, ध्यान रखना, क्या है ये, ये टाइम ऑफ वर्ड्स है, याद रखना, टाइम ऑफ वर्ड्स, ये याद रखना, उसके बारे में पढ़ रहे हो आप। सब्जेक्ट नहीं है इसमें, ऑब्जेक्ट नहीं है इसमें, बीच वाला है सिर्फ टाइम ऑफ वर्ड, ये है, ये इतना बड़ा थी और इसी की गेम है पूरी, इसी का लफड़ा है। फिल इन द ब्लैंक्स आते हैं, आर्टिकल्स वगैरह जो आप पढ़ते हो, ये सब इनसे ही आइडिया लगता है कि क्या आने वाला है, क्या लगाऊं फिल इन द ब्लैंक्स में, ये सब, ये पूरी गेम इसकी चलती है, ध्यान रखना, ठीक है। साउंड क्लियर है ना? बिल्कुल, वेरी गुड। देखो अब तो ऐसे ही यहां पर यह समझना है आपको कि प्रेजेंट में अगर किसी वाक्य के अंत में लगा हुआ है क्या, अगर किसी वाक्य के अंत में लगा हुआ है है, हूं, हो, तो आप is, एम और आर का यूज करते हो। जैसे मैं आपको एग्जांपल समझाता हूं, मैं बोलूं मैं मिलाप हूं, यह मेरा पेन है, इसमें कोई क्रिया नहीं हो रही। देखो मैं ना कोई काम नहीं करूंगा, ये ध्यान रखना, मैं कोई काम नहीं करूंगा। सेंटेंस सुनना मेरे, बड़ा बड़ा मजा आएगा आपको।
मैं आपका टीचर हूं, मैं ये नहीं बोल रहा मैं आपको पढ़ा रहा हूं, मैं कुछ नहीं बोल रहा, ध्यान से सुनना। आप मेरे सब्सक्राइबर हो, ऐसे सेंटेंसेस। तो ये जो सेंटेंसेस मैंने अभी बोले, मैं मिलाप हूं, ये है ये वाला सेंटेंस है, हूं हो सेंटेंस के लास्ट में लगा हुआ है। क्या लगा हुआ है? है हूं हो। अगर किसी वाक्य का अंत है हूं हो से हो और उसमें कोई क्रिया ना हो तो आप is am are का यूज करते हैं। किसके साथ क्या लगेगा ये हम नेक्स्ट वीडियो में आपको सब कुछ बताएंगे। मैंने अभी इससे पहले बताया स्क्रीनशॉट लेने के लिए आपको, ठीक है। जब इसका आप नेगेटिव बनाते हैं, ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है, जब इसका नेगेटिव बनाते हैं तो आप बोलते हैं is not या फिर Am not या फिर Are not, ठीक है। ये पॉजिटिव या नेगेटिव, ठीक है, ये हो गया। ये थी Category 1 प्रेजेंट की ही, ये प्रेजेंट की Category 1 है जिसमें सेंटेंस के लास्ट में है हूं हो होता है। अब प्रेजेंट की Category 2 भी होती है। Category 2 में कुछ अलग तरह के सेंटेंस होते हैं, जैसे मैं मिलाप हूं, ये तो इस कैटेगरी में है। अब तीन कैटेगरी और बताता हूं, ध्यान से सुनना। मतलब कैटेगरी दो ही है लेकिन तीन तरीके हैं उसके। जैसे मैं मिलाप हूं Category 1, अब यहां सुनना, मेरे पास मार्कर है, ठीक है, और मैं एक बोलूं कमरे में मैं हूं, क्या बोला मैंने? कमरे में मैं हूं या फिर मैं कमरे में हूं। अगर मैंने बोला मैं कमरे में हूं तो मैं यहां आ जाऊंगा, लेकिन अगर मैं बोलूं पेन में स्याही है, तो किसी चीज में कुछ होना, देखो पास है, पास है का मतलब मेरे पास मार्कर है, मेरे पास कोट है, मेरे पास माइक है, ये हो गया Category 2 का पहला सेंटेंस, पास है वाला। दूसरा में है, में है मतलब जैसे मैं बोलूं पेन में स्याही है, कोट में दस हजार रुपए हैं, या मैं बोलूं पर्स में बहुत सारा पैसा है, मेरे बैंक में लाखों रुपए हैं। सेंटेंस सुन रहे हो, क्रिया नहीं हो रही कोई भी, कर्म नहीं कर रहा मैं, ऐसे सेंटेंसेस में है वाले। यार कमरे में बड़ी बदबू है, देखो कमरे में बोला तो में है, कमरे में बदबू है, में है, क्या है में है, कमरे में बदबू है, में है। और भाई बहन है, ये भी आता है। जैसे मैं मिलाप हूं, मेरे दो भाई हैं, मैं मिलाप हूं, मेरे दो चाचा हैं, तो भाई बहन है, रिश्तेदार हैं। ऐसे सेंटेंस अगर आप बोलते हो, मेरी दो बहनें हैं, मेरे दो भाई हैं, मेरे दो, मेरी दो किताबें हैं जो बहुत अच्छी हैं, मेरी दो, मेरी दो साइकिलें हैं बड़ी तेज चलती हैं। पहले पहला सेंटेंस क्या था, मेरी दो साइकिलें हैं, तो मेरी कुछ है, मेरे भाई बहन हैं, ऐसे सेंटेंसेस भी Category 2 में आते हैं। और इसमें जो हमारा टाइम ऑफ वर्ड लगता है वो हैज और हैव लगता है, is am are नहीं लगता, ठीक है, क्योंकि इसमें भी मेरे पास पेन है, मेरे दो भाई हैं, लास्ट में है ही आ रहा है, लास्ट में है ही आ रहा है, लेकिन लगा क्या है, पास है, में है और भाई बहन है, ये पहचान है तो हैज हैव, ठीक है। जब आप हैज और हैव का नेगेटिव बनाओगे तो हैज not और have not नहीं करना है, ठीक है। क्या करना है, हैज नॉट, हैज का नेगेटिव बनता है डज नॉट हैव और हैव का नेगेटिव बनता है डू नॉट हैव। याद रखना, हैज नॉट और हैव नॉट तो हम प्रेजेंट परफेक्ट tense में करेंगे जब आप tense सीखोगे कुछ समय बाद। अभी आप नो एक्शन सीख रहे हो, यहां पर हैज का नेगेटिव डज नॉट हैव और हैव का नेगेटिव डू नॉट हैव होता है। अब आते हैं पास्ट की Category 1 में। पास्ट की कैटेगरी, Category 1 में मैं बोलूंगा, अ, महात्मा गांधी जी मेरे दोस्त थे। तो अगर सेंटेंस के लास्ट में था, थे, थी आ रहा है तो आप वॉज या वर का यूज करते हैं। जब आप इसका नेगेटिव बनाते हैं, नहीं वाला नकारात्मक वाक्य, तो हम वॉज नॉट और वर नॉट का यूज कर लेते हैं। पास्ट की Category 2 के अंदर सेम वही यही रहेगा, बट था लग जाता है। मेरे पास मार्कर था, या मैं बोलूं मेरे पास एक कार थी, बेच दी मैंने। मेरे पास एक कार थी, आई हैड अ कार, तो मैं बोलूंगा आई हैड अ कार। तो पास थी या मैं था, मैं बोलूं कार में बड़ी दिक्कतें थी, कार में बड़ी समस्याएं थी, मैं थी, पास्ट Category 2। और भाई बहन थे, मेरे दो भाई थे, तेरे, तेरे दो टीचर थे, बड़े बेकार थे यार, तेरे दो टीचर थे, तो भाई बहन थे या कोई भी सगे संबंधी थे, टीचर थे, डॉक्टर थे, मेरे दो डॉक्टर थे, दोनों भाग गए, तो मेरे दो डॉक्टर थे, ऐसे मेरे दो बेटे थे करण अर्जुन, तो ये भाई बहन थे, ऐसी चीजें आती हैं थे में, पास्ट की Category 2 में आएगा। अब इसमें क्या लगता है, हैड, और हैड का नेगेटिव ध्यान रखना, हैड नॉट नहीं होता, वो पास्ट परफेक्ट tense टेंसेस में सीखोगे, यहां पर लगाओगे did not have. Point to be noted guys, point to be noted. उसके बाद फ्यूचर की Category 1 में महात्मा गांधी जी मेरे दोस्त होंगे, ये शुद्ध फ्यूचर है, होगा, होगी, होंगे, वाक्य के अंत में है। लगाते क्या है, विल बी लगाते हैं, लेकिन जब इसका नेगेटिव करते हैं तो बहुत सारे स्टूडेंट विल बी नॉट कर देते हैं। क्या कर देते हैं, लिख देते हैं विल बी, क्योंकि नॉट ही तो लगाना है। वो सोचते हैं is not, was not, were not, तो विल बी नॉट। नहीं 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 नहीं, गलत है, आपको विल नॉट बी करना पड़ेगा, ध्यान रखना। विल और बी के बीच में नॉट को बैठा दो, ठीक है, यहां तक पहुंचे। अच्छा, Category 2 क्या होती है इसकी? Category 2 मतलब मेरे पास एक घर होगा, ऐसी चीज जो मेरे पास होगी फ्यूचर में। एक तो ये, एक में होगा। मैं बोलूं कि ग्राउंड में बहुत भीड़ होगी यार, बाजार में बहुत क्राउड होगा, में होगा, कमरे में बदबू होगी, ऐसी चीजें। और तू, और एक और भाई बहन होंगे, जैसे उसके पास मत जाइयो भाई, उसके, उसके दो भाई होंगे, दोनों पीटेंगे तेरे को, उसके दो भाई होंगे, मेरे दो चाचा होंगे, मेरे दो करण अर्जुन होंगे, मेरे, मैं शादीशुदा नहीं हूँ, शादीशुदा हो जाऊंगा तो मेरे दो करण अर्जुन होंगे, ऐसे सेंटेंस अगर मैं बोलूँ तो भाई बहन होंगे, कोई रिश्तेदार होंगे, ऐसे केस के अंदर हम यूज करते हैं विल हैव।
विल भी यहाँ था, यहाँ will have है, ध्यान रखना। और नेगेटिव बनाने के लिए will not have, ठीक है। यहाँ तक समझ आया? ये था सिंपल सेंटेंस की प्रेजेंट की Category 1 और 2, पास्ट की Category 1 और 2, फ्यूचर की Category 1 और 2। इसके अलावा आपको सिंपल सेंटेंसेस के अंदर कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं है सिवाय इसके, सिवाय इसके। स्क्रीनशॉट इसका आप अभी ले सकते हो, मैं आपको इसका स्क्रीनशॉट लेने के लिए एक मौका जरूर दूँगा गाइस, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये आपको काम आने वाली है टेबल, बहुत काम आएगी ये टेबल आपको। चलो आपने स्क्रीनशॉट ले लिया, आई होप सो, ठीक है। चलो आगे चलते हैं हम इसको लेके वीडियो को। अब हमारा नेक्स्ट जो टॉपिक है ये देखो क्या है। मैं आपको आज इस क्लास के अंदर जो पढ़ाने वाला हूं वो है प्रेजेंट की Category 1, जिसमें सिर्फ और सिर्फ is am are का यूज होता है और सेंटेंस की पहचान होती है कि वाक्य के एंड में, अंत में सिर्फ लगा होगा है, हूं, हो, is am are, ठीक है, कुछ नहीं। वो तो मैंने आपको सिर्फ एक बता दिया कि क्या-क्या पढ़ोगे अभी मेरी वीडियोस में, लेकिन यहां पर सिर्फ ये। अब मैं आपको एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट ये बताना चाहता हूं कि हम जो सीख रहे हैं आज, ऐसे सेंटेंस जिनकी पहचान क्या, जिनकी पहचान क्या होगी, है, हूं, हो, सिर्फ इतनी, ठीक है। Simple present tense Category 1 की बात कर रहे हैं, ठीक है। आवाज एकदम क्लियर है, Category 1 की बात कर रहे हैं, ठीक है। आप देखो यहां पर ये है पॉजिटिव सेंटेंस नंबर 1, ये है नंबर 2, ये है नंबर 3, ये है नंबर 4, ये है नंबर 5 और ये है नंबर 6। अब आप पता क्या बोलोगे, सर सर बस 6 तक गिनती आती है आपको, 7 8 9 10 100 120, ये कुछ नहीं पढ़ाओगे। सुनो, इस दुनिया का कोई ये, ये गिठा मार लो, गांठ मार लो इस बात को, गिरहा, कोई भी सेंटेंस हो इस दुनिया का, चाहे वो एक्शन हो चाहे वो नो एक्शन हो, सिर्फ इन्हीं 6 तरीके से बोला, लिखा, सुना और समझा जाता है। ध्यान रखना ये बात, इस दुनिया में इस 6 के अलावा 7वां तरीका है ही नहीं। यानी कि English लैंग्वेज के अंदर एक सेंटेंस की 6 तक ही गिनती चलती है, 7वीं गिनती नहीं है भैया। हमारे गणित में होती होगी, मैथ में होती होगी, but here we have only 6 types of sentences in English, ठीक है। देखिए कैसे, सबसे पहला रूल हमारा ये कहता है, जैसे पहले तो मैं आपको सेंटेंस लिख के दिखाऊं, देखो ध्यान से, मैं लिख के दिखा रहा हूं, बड़े ध्यान से देखना। मैं मान लो मैंने लिखा मैं पागल हूं, आपको हँसी भी आनी चाहिए ना थोड़ी सी, बोर नहीं होंगे आप। मैं पागल हूं, ये पहला सेंटेंस है। जब मैं इसका नेगेटिव बनाऊँगा यानी कि ये वाला, तो मैं ये रूल लगाऊँगा और मैं लिखूँगा, मुझे लिखना क्या होगा, मैं पागल, मैं पागल नहीं हूं। ध्यान से देखना, ठीक है, मैं पागल नहीं हूं।
जब मैं इसका इंटरोगेटिव बनाऊंगा, इंटरोगेटिव मतलब होता है सवाल पूछने वाला, ध्यान रखना, तब मैं क्या करूंगा, तब मैं बोलूंगा क्या लगा के, क्या मैं, क्या मैं पागल हूं, क्या बोलूंगा मैं, क्या मैं पागल हूं, ये बोलूंगा। और मैं लास्ट में लगा दूंगा क्वेश्चन, क्योंकि एक सवाल हो जाता है चालू। इंटरोगेटिव नेगेटिव के अंदर सवाल भी होता है और नहीं भी लग जाता है, यानी कि ये सवाल ऐसा का ऐसा ही नीचे आ जाएगा और मैं इसमें नहीं लगा दूंगा। क्या मैं पागल, क्या मैं पागल नहीं हूं, क्या मैं पागल नहीं हूं, ये बन गया। अब मैं अगर इसका डब्ल्यू एच फैमिली यानी कि फिफ्थ बनाऊंगा तो पहले तो आपको ये बताऊंगा कि डब्ल्यू एच फैमिली होती कितनी है और क्या होती है। देखो होती है बहुत सारी, फिलहाल आपको 14 और 15 मैं समझाऊंगा, जैसे what, who, where, which. जैसे बोलते हैं ना, राम घर पर है कब, तुम मेरे दोस्त थे कैसे, अरे रोहन ना वहां पड़ा है कहां पड़ा है, अरे उसका एक्सीडेंट हो गया किधर, ये जो है ना किधर, कहाँ, कब, क्यों, कैसे, किसके साथ है, कितना, अरे घड़े में पानी है कितना है, बाल्टी में पानी है कितना है, ये चीजें समझ रहे हो आप, कितना। ये जो डब्ल्यू एच फैमिली है, ये वर्ड्स जो होते हैं, ये हमारा फिफ्थ टाइप होता है, और जब इसमें नहीं लग जाता है तो ये सिक्स टाइप हो जाता है। तो मैं इसमें डब्ल्यू एच फैमिली क्या लगाऊंगा, मैं लगाऊंगा क्यों। जैसे मैं पागल, मैं बोलूंगा मैं पागल क्यों हूं, मैं पागल क्यों हूं, ये पूछूंगा। और अगर मैं इसका सिक्स टाइप बनाऊंगा अपना, तो मैं बोलूंगा मैं पागल क्यों नहीं हूं। मैंने बोला मैं पागल क्यों नहीं हूं और लास्ट में क्वेश्चन मार्क। आपने नोटिस करा तीसरा, चौथा, पांचवा और छठा, यानी कि थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स्थ, ये सवाल हैं। सिर्फ पहला और दूसरा हाँ और ना में आंसर है, ठीक है। पहला और दूसरा हाँ और ना में आंसर है, लेकिन थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स्थ क्या है, सवाल है, ठीक है। ये चीज समझ में आ गई। अब हमें करना क्या है, बस इतना करना है कि ये जो सेंटेंस लिखे हैं इसको इस रूल में अप्लाई करना है और उसकी English यहां पे लिख देनी है। क्या करना है, सिर्फ इनकी English लिख देनी है सेंटेंसेस की। अब मैं एक एक करके रूल के अकॉर्डिंग चलूंगा और आप बड़े ध्यान से, कुछ नहीं करोगे आप, कोई कलम पेन नहीं लिखना, कुछ नोट नहीं करना, बस स्क्रीनशॉट आप इसका ले सकते हो, ये काम आएगा आपको। लेकिन बस आपको ये समझना है कि मैं कैसे बना रहा हूं, बस ऐसे ही कलाकारी आपको कर देनी है इस वीडियो को देखने के बाद। आज, आज के बाद आप कोई भी सेंटेंस भूलोगे नहीं, बड़े प्यार से बना लोगे। ध्यान से देखना आप। पहले मैं इसकी English बनाऊंगा, मैं पागल हूं। तो मैं ये देखना चाहता हूं कि मैं पागल हूं में सब्जेक्ट क्या है, ऑब्जेक्ट क्या है और टाइम ऑफ वर्ड क्या है, ठीक है।
सबसे पहला रूल कहता है कि, सबसे पहला रूल तो ये कहता है भाई, मान लो आपने, आप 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 किसी से बात कर रहे हो तो जरूरी थोड़ी आप यही सेंटेंस बोलोगे, क्या पता आप दूसरा बोलो, क्या पता आप सवाल पूछ लो, क्या मैं पागल हूं। हम किसी से लाइफ में जब बात करते हैं तो कई बार आप सवाल पूछ लेते हो, क्या मैं पागल हूं, क्या तेरे पापा घर पर है, क्या रोहन तेरा दोस्त है, क्या तू क्या तू मेरा दामाद लग रहा है। ये जो क्या करके पूछ लेते हैं, आ, क्यों नहीं करेगा, क्यों नहीं जाएगा, ये तो क्रिया है, जाएगा आएगा। लेकिन सिंपल सेंटेंसेस में भी तो बोल सकते हैं, क्यों भाई क्यों नहीं, कहाँ, कैसे, ये जो है तो आपको पता करना पड़ेगा कि जब आप English में किसी से बात कर रहे हो या आप कुछ बोलना चाहते हो, वो सेंटेंस जो बोलना चाहते हो वो इन छह में से कौन सा है। और ये मत सोचना कि इतना टेंशन, कुछ नहीं है। आदत हो जाने के बाद दोस्तों देखो, ध्यान बहुत बड़ी गेम है, ये वीडियो का सार है। सबसे अलग बात है, इस वीडियो में कुछ नहीं पढ़ा रहा हूं, लेकिन जो बताने वाला हूं, अगर कोई इस वीडियो को यहां तक आया ही नहीं बेचारा तो वो पता है अभागा है। ध्यान से सुनना क्या बताने वाला हूं। मैं ये बोलना चाहता हूं आपको कि जो हम बोलते हैं, जैसे मान लो मैं कुछ किसी से बात करना है, मुझे कुछ बोलना है, तो मुझे पता है ना मुझे क्या बोलना है, ये ये ये। मैं अगर मैं किसी से सवाल पूछ रहा हूं तो मैं इन चारों में से कुछ बोलूंगा। अगर मैं किसी का जवाब दे रहा हूं हाँ या ना में, तो मैं तो बोलूंगा हाँ भाई मैं पागल हूं, या मैं बोलूंगा नहीं नहीं मैं पागल थोड़ी हूं। तो हमें पता होना चाहिए ना। तो जब आप किसी से बात करते हो तो आपको पता होता है कि आप उससे क्या बोलने वाले हो, कुछ पूछने वाले हो, कुछ कहने वाले हो। इसके आधार पे ही आपका ब्रेन इतनी तेजी से रिस्पॉन्स करता है, इतनी तेजी से रिस्पॉन्स करता है कि आप सोच भी नहीं सकते और English बोलना शुरू कर दोगे। बट शुरुआत करने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, शुरुआत करने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। एक व्यक्ति जो कार नई नई खरीद के लाता है या लेने की सोच रहा होता है, वो पहले ढाई हजार, तीन हजार, पांच हजार मार्केट में फेंक के, दस हजार मार्केट में फेंक के कार को चलाना सीखता है। जब चलाना सीख रहा होता है तो उस वक्त उसे ऐसा लगता है कितना ध्यान रखना पड़ेगा, गियर भी मारने हैं, क्लच पेडल भी दबाना है, जैसे ही ब्रेक मारने हैं उसके साथ हमें क्लच दबाना है, गियर बदलना है, फिर सामने कोई बुढ़िया आ जाए तो वो ना उड़ जाए, उसको हैंडल को यूं करूं यूं करूं, बगल वाले शीशों में भी देखना है, कोई आगे पीछे से ओवरटेक तो करने नहीं आ रहा, कहीं मैं घुस जाऊं उसके अंदर, सामने कोई इतना बड़ा ट्रक चल रहा है, अरे ये ट्रक साथ में देखना उल्टा लेके आ रहा है, मेरी गाड़ी घुसा देगा। ये जो चीजें होती है ना सारी, ये सब तब होती हैं जब आप चलाना सीख रहे होते हो। क्या होता है, जब आप चलाना सीख रहे होते हो बहुत डर लगता है, भयानक, मुझे तो बड़ा भयानक लगा था। लेकिन आपको एक फैक्ट बताऊं, आज की डेट में मैं कार में बैठकर बगल वाले से बात भी करता हूं, इतना सब शीशों में भी मेरी नजर रहती है। जैसे ही कोई अचानक, ऐसे नहीं दिख रहा है कोई सामने, मैं कह रहा हूं अचानक कोई कुत्ता बिल्ली सामने भी आ जाए तो फटाफट पैर अपनी जगह पे चलते हैं, सब कुछ, मैं किसी को कुछ नहीं बताता, हाथ अपना गियर बदल देता है, हैंडल अपने आप यूं मुड़ जाता है, आंखें चारों तरफ घूम जाती हैं, गियर क्लिच सब बदल जाते हैं, एक सेकंड में पल झपकते ही वो कुत्ता भी बच के निकल जाता है, मेरी गाड़ी भी सेफ हो जाती है और मेरे को भी हंसी आ रही होती है कि अरे यार बीच में आ गया।
सोचे एक पलक झपकते ही क्या दिमाग ने काम कर दिया। अब आप ये मत सोचना इतना दिमाग लगाना पड़ेगा, ये सब चुटकियों के चुटकियां तो चुटकी में भी टाइम लग रहा है, एक मिनट आधा सेकंड पता नहीं कितना लग रहा है, है ना, मिली सेकंड्स लग रहे हैं। सोचने में इससे भी कम समय लगता है, ध्यान रखना। चांद को जैसे ही आप देखते हो ना तो आंखें जो आती है चांद पे जाती हैं, तो आपको देखते ही बता देती है चांद है ये। सोचो स्पीड कितनी है आपकी, लाइट, लाइट की रफ्तार है इस आंखों की, देखते ही पता चलता है चांद है सामने। कितनी दूरी का आप देख लेते हो, सोचो चांद कितना दूर है हमारी धरती से, लेकिन जैसे ही आपकी आंखें टकराती है चांद दिखाई दे जाता है, इतनी रफ्तार है। सोचो ब्रेन का भी कुछ ऐसा ही हिसाब है, ध्यान रखना, ये मत सोचना कैसे बोलूंगा। क्लियर हो गई बात? आप देखो यहां पर सबसे पहले आप क्योंकि सीख रहे हो ना, इसलिए लेक्चर देने आपको बहुत जरूरी है। अब मुझे इसकी English बनानी है, मैं पागल हूं, तो सबसे पहले मैं देखूंगा पागल कौन है, तो आंसर निकल के आएगा मैं। अब मैं निकल के आया तो आप टेबल नंबर वन में देखोगे मैं की English क्या होती है, तो आपको पता चलेगा मैं की English होती है सर आई, लिख दिया आई। फिर आप जाओगे टेबल नंबर टू में, मैं जाके दिखाऊं आपको, अगर आपके सीने में दर्द हो रहा है तो मैं जाके दिखाता हूं। अरे ये सब गायब हो जाएगा फिर जाके नहीं दिखाऊंगा। देखो जा, जाके दिखाता हूं, देखो देखो ध्यान से देखना, ठीक है। देखो मैं की English क्या होती है, आई, और आपको English किसकी बनानी है, अच्छा अब ये लिखा नहीं जा सकता, आई की English बनानी है, सॉरी मैं पागल हूं इसकी English बनानी है, तो मैं की English हो गई आई, ये पता चला। अब टेबल नंबर टू में देखो कि आई के साथ क्या लगता है, आई के साथ क्या लगता है, आई के साथ लगता है एम, ये लगा हुआ एम, आई के साथ एम लगता है, तो हम यही तो करेंगे, हमें यही तो करना है वहां पर, हम कर क्या रहे हैं, यही तो कर रहे हैं, हमें यहाँ यही तो करना है। आई के साथ क्या लगा देना है, एम लगा देना है। तभी तो कहा था स्क्रीनशॉट ले लो, आज जब कॉपी में आप करोगे काम तो ऐसे ही तो देखोगे टेबल और बनाते जाओगे सेंटेंस, देखना सारे सेंटेंस बना लोगे आज आप, ठीक है। I am, मैं हूं, मैं क्या हूं, मैं पागल हूं, तो पागल क्या है हमारा ऑब्जेक्ट है, तो सब्जेक्ट के बाद आपने लगाया is am are में से एक चीज, क्योंकि आई है हमारा सब्जेक्ट, तो आई के हिसाब से हमें क्या लगाना चाहिए, हमें लगाना चाहिए एम। अच्छा अगर हमारा सब्जेक्ट, सोच के देखो, अगर हमारा सब्जेक्ट you होता तो, तो हम क्या लगाते, तो हम आर को लगा देते। ऐसे ही सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आपको is am are को सोचकर लगाना है कि क्या लगता है। इसके लिए आपको थोड़ा सा मेहनत करना पड़ता है, याद करना पड़ता है। अगर ये सब्जेक्ट हमारा क्या होता, ही होता, तो क्या लगाते भाई, अगर हमारा ही होता तो हम लगाते एज। क्लियर हो गई बात? ऐसे हम छांट के लगा लेंगे, ठीक है। तो आई के साथ एम, और पागल की English क्या होती है, पागल की English होती है मैड। क्या हमारा काम पूरा हो गया? नहीं। ऑब्जेक्ट लगा दिया हमने मैड, मैड के बाद क्या लगाया, फुल स्टॉप, ये हमने लगा दिया यहाँ पर। अब ये सेंटेंस ना इस दुनिया का कोई माइकलाल गलत नहीं बता सकता। I am mad, मैं पागल हूं, ये English बन गई, ठीक है।
जब आप इसका नेगेटिव बनाते हैं तो आपने ध्यान रखा होगा subject subject, is am are is am are, object object, बस बीच में ना फालतू का क्या आ गया, फालतू का ये नॉट आ गया। वही हिंदी में भी है, वही हिंदी में भी है। मैं पागल हूं, मैं का मैं, मैं का मैं, पागल का पागल, हूं का हूं, बीच में नहीं लगा हुआ है। वही काम English में कर दो, क्या कर दो, I am, और यहां पर बस नॉट लगा दो, I am not mad. हमने फालतू क्या लगाया, हमने सिर्फ ये नॉट फालतू लगा दिया, हो गया I am not mad, ठीक है। और ये हमने इस रूल के हिसाब से लगाया। अब अगर मुझे English बनानी है कि क्या मैं पागल हूं, क्या बनानी है, क्या मैं पागल हूं, तो जब आप किसी से सवाल करोगे दोस्तों ध्यान रखना, और आपके सवाल में क्या पहले आए, क्या पहले आए, क्या, क्या पहले आए, क्या मैं पागल हूं, क्या पहले आया ना, तो जब क्या पहले आता है तो ध्यान रखना आपको सब्जेक्ट नहीं, आपको हेल्पिंग वर्ब पहले लगानी होती है, यानी कि टाइम ऑफ वर्ड पहले लगाना होता है। तो आपको क्या करना है, सवाल आते ही आपको is am are को पहले लगाना पड़ेगा। अब आपको अगर बोलना है क्या मैं, तो क्या मैं की English होती है Am आई। कुछ नहीं करना, जहां आप मैं हूं के लिए I am बोल रहे थे, अब क्या मैं के लिए Am आई कर दोगे। क्या मैं हूं तो Am आई, क्या मैं हूं, क्या तुम हो तो Are you, क्या वह है तो Is he, क्या वह है लड़की के लिए तो Is she, ये करना होता है, ठीक है। तो Am आई, उसके बाद फिर वही मैड, क्या मैं पागल हूं, Am आई मैड। जब आपने ये बनाया क्या मैं पागल हूं, तो अब नीचे वाले को देखो तो क्या क्या मैं मैं पागल पागल हूं हूं बीच में लग गया, फिर एक नहीं, बस वही काम यहां कर दो। तो यहां पे भी वही करना है, एम, देखो rule number fourth, is am are में से एम निकाला, अब आपका सब्जेक्ट क्या है, आई है, सब्जेक्ट के बाद क्या लगा हुआ है, नॉट, तो आप नॉट लगा दो, Am आई नॉट. उसके बाद फोर्थ टाइप में नॉट के बाद क्या है, ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट क्या है आपका, मैड, तो आपका बन गया Am आई नॉट मैड. ये आपका फोर्थ रूल हो गया। English बनानी आ जाएगी, बनानी बोलोगे अगर ये ट्रिक समझ में आ गई आज आपको तो बोलोगे English आप, ठीक है, ध्यान से देखना। अब देखो इसका फिफ्थ टाइप, फिफ्थ टाइप में मैंने क्या बोला था, मैं पागल क्यों हूं। अब दोस्तों एक चीज यहां पर आपको समझानी बहुत जरूरी है, ये जो क्यों है ना, इसको English में बोलते हैं वाई। बस आप सिर्फ समझ लो इसको, डब्ल्यू एच फैमिली का सेपरेट वीडियो लेके आऊंगा ना तो आपको सब कुछ बताऊंगा मैं, ठीक है। वाई, तो हम यहां पे क्या लिखेंगे, पहले लिख देंगे वाई, क्या लिख देंगे, वाई। अच्छा एक बात याद रखना, जब भी आप English लिखते हो तो उसका पहला लेटर हमेशा बड़ा होता है, तो वाई को ना बड़ा कर देते हैं, ये वाई बड़ा हो गया, ठीक है, डब्ल्यू बड़ा हो गया, ठीक है। अच्छा बना क्या रहे हैं, मैं पागल क्यों हूं, कितने अक्षर हैं? एक, दो, तीन, चार। तो भाई मेरे चार ही वहां होने चाहिए। तो वाई आ गया। वाई के बाद सब्जेक्ट क्या है हमारा? सब्जेक्ट हमारा आई है, आई। आई के साथ क्या आता है? एम तो लगा रहे हैं, तो वाई Am आई। ध्यान रखना वाई I am मत करना, वाई I am मत करना, इसके बारे में अभी बता रहा हूं, ध्यान से सुनना, ठीक है। तो हम बोलेंगे वाई Am आई। सवाल में हमेशा डब्ल्यू एच फैमिली के बाद हेल्पिंग वर्ब आएगी, तब वो सवाल बनेगा। अगर आपने वाई I am कर दिया तो बात कुछ और हो जाएगी, ध्यान रखना। तो वाई Am आई और उसके बाद आपका ऑब्जेक्ट है मैड और ये हो गया सवाल। वाई Am आई मैड और लास्ट में लगा दिया मैंने क्वेश्चन मार्क, हो गया। ये पांचों कैटेगरी बन गई, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर और ये फाइव, पांच बन गई। तो ये एक दो तीन चार पांच हो गए। अब यहां पर हमें कौन सा बनाना रह गया? सिर्फ सिक्स टाइप बनाना रह गया। छठा, मैं पागल क्यों नहीं हूं। बस क्या करना है आपको, सब्जेक्ट के बाद नॉट लगा देना है, वो ऑटोमेटिकली क्या बन जाएगा, सिक्स टाइप बन जाएगा, ठीक है। तो मैं क्या लिखूंगा, अब मैं क्या लिखूंगा, देखो ध्यान से, मेरे को सिक्स टाइप बनाना है, मैं यहां लिख देता हूं सिक्स टाइप, ठीक है। अब देखो सिक्स टाइप में कैसे लिखूंगा। सबसे पहले मैं लगाऊंगा वाई, पहला लेटर बड़ा वाई, उसके बाद हमारे लगाना है एम, उसके बाद आई लगाना है। अब देखो Y is am are is am are same है तो एम लग गया, सब्जेक्ट सब्जेक्ट सेम है तो आई चला गया, बट यहाँ पर ऑब्जेक्ट है, यहाँ नॉट लगा हुआ है, तो Y am I not, Y am I मैं यहां पर कर दूंगा बस not, Y am I not, Y am I not, क्या नॉट, मैड, मैं पागल क्यों नहीं हूं, Y am I not mad. ये मैंने इस तरह से सेंटेंस यहां पर बना दिया, Y am I not mad. तो दोस्तों एक सेंटेंस को किस तरह से आप English में ट्रांसलेट कर सकते हो, आज आपने देखा। ये सिर्फ जस्ट एक एग्जाम्पल मैंने आपको दिया जिससे आप सेंटेंस को बनाना सीख जाएं। अब आप देखिए कि आपके जो जिसको आप प्रैक्टिस कर रहे हो, आपके सेंटेंस में सब्जेक्ट क्या है, आपके सेंटेंस के अंदर ऑब्जेक्ट क्या है, टाइम ऑफ वर्ड क्या है, बस उसको देखते जाइए। इस वीडियो में स्क्रीनशॉट ले लीजिए और उन उन चीजों को वहां वहां लगाते जाइए, आपके लंबे लंबे सेंटेंस भी फॉर्मेशन में आ जाएंगे, बन जाएंगे, ठीक है। अब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो जो बनाऊंगा उसमें बनाऊंगा Present Tense की Category 2, उसके रूल्स के साथ, और सेंटेंस भी थोड़े से ज्यादा लेके आऊंगा ताकि आपको वो अच्छे से समझ में आए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, राइट। कैसा लगा वीडियो आपको, वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा और सेंटेंस ज्यादा से ज्यादा बनाने की कोशिश कीजिएगा और हमारी नेक्स्ट वीडियो का इंतजार जरूर कीजिएगा। साथ ही एक इंफॉर्मेशन और दे देता हूं दोस्तों कि हमारे इस चैनल पे सब्सक्राइबर धीरे-धीरे गेन हो रहे हैं जस्ट आपकी बदौलत। तो मैं आपको सबसे पहले आपको मैं, अ, thank you बोलना चाहता हूं कि आपने हमें पसंद करा और हमारी इन वीडियोस को आप रेगुलर देख रहे हैं, और इस सीरीज को मैं भी वादे के साथ लाता रहूंगा हर वीडियो को टाइम टू टाइम, और आपकी English को इंप्रूव करवाने की जिम्मेदारी मिलाप गुप्ता की है।
सिर्फ अपने भाई को याद रखना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन बटन को प्रेस कर लेना, क्योंकि यूट्यूब तभी आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन देगा अगर आपने बेल आइकन बटन को प्रेस कर रखा होगा तो। और साथ ही एक जिम्मेदारी आपको छोटी सी सौंप के जा रहा हूं कि इस वीडियो को जितना ज्यादा से ज्यादा मैक्सिमम टाइम आप इसको शेयर कर सकते हैं तो प्लीज शेयर जरूर कीजिएगा, इससे मेरे को हेल्प मिलेगी मेरे सब्सक्राइबर गेन करने में और हमारी फैमिली भी बड़ी हो जाएगी। मैं मिलाप गुप्ता मिलूंगा आपसे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Till then good bye.